चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो Economics का हमारा जो पार्ट फोर है ये वाला। आप लोगों ने अगर प्रीवियस पार्ट नहीं देखे हैं तो जा करके देख सकते हैं, लेकिन इस video को देखने के बाद ओके, इस लेक्चर में हम लोग कंप्लीट करेंगे इन्फ्लेशन यानी कि मुद्रास्फीति। मैं देखिए आप लोगों के लिए एकदम बेसिक से समझाता हूँ और एक एग्जाम्पल के रूप में समझाता हूँ, तो आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं आने वाला है। मुद्रास्फीति है, आप इसे इन्फ्लेशन के नाम से जानते होंगे या फिर हिंदी में इसको मुद्रास्फीति कहते हैं, या आम बोलचाल की भाषा में इसको महंगाई कहते हैं। देखिए नॉर्मली जो महंगाई होती है इस नाम से तो हर कोई जानता है। ओके, तो महंगाई है वही क्या है, मुद्रास्फीति। अब देखिए अगर हम बात करें मुद्रास्फीति किसे कहेंगे, तो मुद्रास्फीति किसे कहेंगे, पहले इसकी आप डेफिनेशन समझ लीजिए। जब गुड्स यानी कि वस्तुएं होती हैं और सर्विसेज यानी कि सेवाएं, इनके मूल्यों में यानी, यानी कि इनका जो प्राइस होता है वो लगातार अगर बढ़ता रहे तो इसी को हम क्या कहेंगे, मुद्रास्फीति। अगर आपसे कोई पूछता है मुद्रास्फीति या इन्फ्लेशन क्या है, तो आपको सिंपली कहना है कि वस्तुओं और सेवाओं के मूल मूल्यों में निरंतर वृद्धि को ही क्या कहते हैं, इन्फ्लेशन कहते हैं। ओके, तो इतना सरल है कि आप इसे आराम से बता सकते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर जब प्राइस बढ़ता है किसी चीज़ का, ओके, जब प्राइस ज़्यादा बढ़ता है तो इससे क्या होता है, जब महंगाई या फिर मुद्रास्फीति ज़्यादा बढ़ती है तो इससे जो मुद्रा होती है, जो करेंसी होती है किसी भी देश की, इसकी क्रय क्षमता में कमी आती है। जो क्रय क्षमता होती है इसमें कमी आती है। इसका मतलब क्या है कि क्रय क्षमता में कमी, देखिए जैसे कि यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि पहले दस रुपए में आपको एक किलो टमाटर मिल जाता था, ओके, लेकिन क्या हुआ, इन्फ्लेशन बढ़ा। ओके, यहाँ पर हम लोग अब दूसरी कंडीशन देखते हैं कि इन्फ्लेशन बढ़ा। अब इन्फ्लेशन बढ़ने से क्या हुआ, यही एक किलो टमाटर अब हमें बीस रुपये पे करने पड़ रहे हैं इसी एक किलो टमाटर के लिए। ओके, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि देखिए वस्तु उतनी ही है, लेकिन उतनी ही वस्तु खरीदने के लिए अब हमें ज़्यादा पैसे पे करने पड़ रहे हैं। यानी कि पहले हम दस रुपये में एक किलो टमाटर ले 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 रहे थे, अब यहाँ पर हमें क्या करना पड़ रहा है, एक किलो टमाटर खरीदने के लिए हमें बीस रुपये पे करने पड़ रहे हैं। यानी कि हमें यहाँ पर ज़्यादा मुद्रा की आवश्यकता हो रही है। ज़्यादा मुद्रा की आवश्यकता क्या मतलब है, तो यहाँ पर एक तरह से आप कह सकते हैं ना कि मुद्रा है उसकी क्रय क्षमता में कमी आ गई है, इसीलिए हमें ज़्यादा मुद्रा की आवश्यकता पड़ रही है। तो यही तात्पर्य है कि जैसे जैसे इन्फ्लेशन ज़्यादा बढ़ता है, इन्फ्लेशन जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे क्या होता है, मुद्रा की क्रय क्षमता में कमी आती है। क्रय का मतलब होता है खरीदना, ओके, और विक्रय का मतलब होता है बेचना। तो इसी के लिए देखिए कोई भी चीज़ होती है उसके कीवर्ड आपको ध्यान रखने हैं। अब यहाँ पर आप खरीदना बेचना मत लिखिए, बल्कि इसकी जगह पर आपको क्या लिखना है, क्रय विक्रय। ओके, जो कीवर्ड्स होते हैं इनको आपको ध्यान में रखना है। जिस तरह यहाँ पर आप महंगाई यूज़ नहीं करेंगे, बल्कि इसकी जगह पर आपको क्या यूज़ करना है, इन्फ्लेशन या मुद्रास्फीति। ओके, तो इन वोकैब को ध्यान रखना है, इनकी जगह पर जो आम बोलचाल की भाषा होती है उसका यूज़ नहीं करना है। देखिए, जब किसी भी चीज़ की जब मुद्रा होती है, जब उसकी क्रय क्षमता में ज़्यादा कमी आ जाती है, मान लेते हैं जैसे कि इन्फ्लेशन बढ़ता गया समय के साथ और 10-20 साल के बाद मुद्रा एक ऐसी जो सबसे छोटी मुद्रा होती है, जो छोटी मुद्रा होती है, इसकी जो क्रय क्षमता होती है मानते हैं ये शून्य हो गई। ओके, यानी कि इस मुद्रा का कोई भी वैल्यू बचा नहीं, अब इससे आप कुछ भी खरीद नहीं सकते। तो क्या किया जाता है, इस छोटी मुद्रा को अर्थव्यवस्था से बाहर कर दिया जाता है। जो अर्थव्यवस्था होती है इससे इसको क्या कर दिया जाता है, बाहर कर दिया जाता है। जी, अगर हम अभी बात करें, आप लोगों के लिए ये बात पता नहीं होगी, जिन लोगों को पता है तो कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। अगर मैं आपसे पूछूं कि हमारी अर्थव्यवस्था में सबसे छोटी मुद्रा कौन सी प्रचलित है, तो आप लोग कहेंगे एक रुपये। ओके, आप बोलेंगे एक रुपये, लेकिन ऐसा नहीं है। कानूनी रूप से अभी पचास पैसे, जो पचास पैसे हैं वो अभी भी चलते हैं, लेकिन हम लोग इसका जनरली उपयोग नहीं करते हैं क्योंकि ये काफ़ी छोटी मुद्रा है। हम लोग देखते हैं कि किसी पर एमआरपी पड़ा होता है पचास, दस रुपये पचास पैसे, ओके, तो हम क्या करते हैं, ग्यारह रुपये पे कर देते हैं डायरेक्ट। ओके, क्योंकि हम अब पचास पैसे के बारे में ज़्यादा नहीं सोचते हैं क्योंकि ये काफ़ी छोटी मुद्रा हो गई है। लेकिन अगर क्वेश्चन आता है कि भारत में सबसे छोटी प्रचलित मुद्रा कौन सी है, तो कौन सी है, पचास पैसे। ओके, लेकिन इस पचास पैसे का आप भुगतान कर सकते हैं क्या, तो हाँ, आप ज़रूर कर सकते हैं। आप किसी भी दुकानदार को इस पचास पैसे दे सकते हैं और इससे कोई भी वस्तु खरीद सकते हैं। अगर वो नहीं लेता है तो उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। लेकिन यहाँ पर एक शर्त है, आरबीआई ने यहाँ पर एक शर्त जोड़ दी है। वो क्या जोड़ी है, इन्होंने कहा है कि आप इस पचास पैसे का उपयोग कर तो कर तो सकते हैं, लेकिन इसका उपयोग आप अधिकतम दस रुपए तक के भुगतान के लिए कर सकते हैं। ओके, यानी कि आप क्या कर सकते हैं, इस पचास पैसे के अधिकतम एक बार में कितने सिक्के यूज कर सकते हैं, आप बीस सिक्कों का उपयोग एक बार में कर सकते हैं। ओके, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। जैसे मैं अगर आपको एग्जांपल दूं, आपने दस रुपए की कोई वस्तु खरीदी है, ओके, दस रुपए की कोई वस्तु खरीदी है, तो आप क्या करेंगे, बीस सिक्के दे देंगे। कितने कितने के, पचास पैसे के। पचास पैसे के आप बीस सिक्के दे सकते हैं। लेकिन आप चाहते हैं कि आपने कोई चीज़ बीस रुपए की खरीदी है, तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं कि आप यहाँ पर चालीस सिक्के दे दें पचास पैसे के। पचास पैसे के चालीस सिक्के नहीं दे सकते, ये कानूनी रूप से गलत है। ओके, क्यों? क्योंकि ऐसे तो आप देंगे तो गिनते गिनते ही वो बूढ़ा हो जाएगा, तो इसलिए ऐसा किया गया है। केवल दस रुपए के भुगतान तक आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो आप इस दूसरी वाली कंडीशन में क्या करेंगे, जो पहली कंडीशन है इसका भुगतान तो आप पूरा पचास पैसे से कर सकते हैं, लेकिन दूसरी कंडीशन में क्या कर सकते हैं, आप दस रुपए का, इस बीस रुपए में से जो दस रुपए है इसका भुगतान आप 50 पैसे में कर सकते हैं और जो बचा हुआ दस रुपये है इसके लिए आपको अदर रुपए देने पड़ेंगे, जैसे एक का सिक्का, दो का सिक्का, पाँच का सिक्का या फिर द-, दस का सिक्का आपको देना पड़ेगा। ओके, तो इस रूप में आप भुगतान जरूर कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से नहीं कर सकते हैं। तो आप लोगों के लिए इतनी चीज़ें समझ में आ गई। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं कि इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन का आखिर प्रभाव क्या पड़ता है हमारी इकॉनमी पर। तो आप देख सकते हैं इससे क्या होता है, प्राइस गो अप होते हैं, मतलब ऊपर जाते हैं, और साथ में क्या होता है, जो पीपल होते हैं वो लेस देन चीज़ें खरीद पाते हैं। ओके, जैसे क्या होता है, इन्फ्लेशन अगर बढ़ जाता है तो पहले क्या होता है, किसी की इनकम सौ रुपये है, सौ रुपये में वो पहले दस चीज़ें खरीद पा रहा है, यानी कि दस वस्तुएं खरीद पा रहा है, लेकिन अब इन्फ्लेशन बढ़ गया है, यहाँ पर हम देखते हैं कि इन्फ्लेशन बढ़ गया है, तो अब वो सौ रुपये में इन दस वस्तुओं को नहीं खरीद सकता, क्योंकि इन दस वस्तुओं को नहीं खरीद सकता क्योंकि इनका प्राइस बढ़ जाएगा। ओके, तो इसी तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं कि और भी सारी चीज़ें हैं, उन पर प्रभाव पड़ता है। अब मैं इनके प्रभाव के बारे में दिखाने से पहले आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लिक्विडिटी के बारे में, यानी कि तरलता के बारे में। आखिर ये तरलता क्या है? लिक्विडिटी को हिंदी में तरलता कहते हैं। देखिए मैं आपको एकदम इजी वे में बताऊं तो तरलता किसे कहते हैं। देखिए हम तरलता किसे कहते हैं, तरलता का मतलब होता है तरल पदार्थ होता है, वो कैसा होता है, जैसे कि पानी क्या है, एक तरल पदार्थ है। ओके, तो तरल पदार्थ है उसकी तरलता ज़्यादा होती है, क्योंकि आप उसे यहाँ पर रखेंगे तो ऐसे वो फिसलते हुए यानी कि आगे चला जाएगा। ओके, तो इसी को क्या कहते हैं, तरलता कहते हैं, क्योंकि वो तरल है। तरल चीज़ क्या होती है, वो एक जगह पे रुकती नहीं है, अगर आप उसे स्वतंत्र जगह पे डालेंगे तो वो चली जाएगी एक से एक जगह से दूसरी जगह। इसी तरह लिक्विडिटी है, यहाँ से ही इसको लिया गया है तरलता को लिक्विडिटी से, कि इसका मतलब होता है लिक्विडिटी का कि कोई भी चीज़ है उसका प्रभाव कितनी तेज़ी से हो सकता है, इसी को हम कहते हैं लिक्विडिटी। जिस तरह पैसे की जो प्रवाह की गति है यानी कि तरलता है वो ज़्यादा होती है, क्यों? क्योंकि आप कहीं भी जाते हैं पैसे इंडिया में, अगर आप रुपए की बात करेंगे तो इंडिया में हर जगह लोग इसके लिए ले सकते हैं, अगर कोई भी नहीं लेता है तो उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। लेकिन क्या होता है, अगर आप इस तरह से और कुछ लेके जाएंगे, इसकी सोना चांदी अगर लेके जाएंगे या फिर एक किलो टमाटर लेके जाएंगे, कहेंगे एक किलो टमाटर आप ले लीजिए और इसके बदले में हमें आप दूसरी वस्तु दे दीजिए, तो वो क्या होगा, दुकान वाला भगा सकता है, नहीं लेगा। ओके, और अगर उसे टमाटर की ज़रूरत है तो वो ले सकता है। तो इसमें क्या है, देखिए पैसा होता है उसकी लिक्विडिटी बहुत हाई होती है, क्योंकि पैसे हर जगह मान्य हैं। लेकिन देखिए तो इसीलिए इसको कहते हैं पैसे क्या है, लिक्विड है। और सेमी लिक्विड क्या चीज़ है, जिसकी तरलता कम होती है।
ओके, इसको आप जल्दी से कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन इतनी जल्दी नहीं जितनी जल्दी पैसा। अब सेमी लिक्विड किसे कहते हैं? जैसे कि स्टॉक्स होते हैं, आप लोग अगर शेयर के बारे में जानते होंगे, शेयर डिबेंचर होते हैं, ये ये चीज़ें होती हैं, आप इन्हें बेच करके पैसा जल्दी से जल्दी प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन इन्हें आप तुरंत नहीं कन्वर्ट कर सकते। इसके लिए आपको एक दो घंटे या फिर आपको ज़्यादा वक्त लग सकता है, एक दो घंटे लग सकता है, या फिर आपको एक दिन लग सकता है, एक सप्ताह लग सकते हैं। ओके, लेकिन ये जल्दी ही कन्वर्ट हो जाएंगे। जिस तरह सोना होता है वो भी सेमी लिक्विडिटी में आता है, वो लिक्विड में एकदम नहीं आता है। अब इस तरह आप ई लिक्विड क्या होता है? ई लिक्विड का मतलब होता है जो तरल नहीं होता है। जैसे कि आपका यहाँ पर एग्जाम्पल लिया गया आपके होम का, हाउस का, यानी कि घर। घर क्या है? वो भी आपकी संपत्ति है। ओके, लेकिन आप उसको बेचेंगे तो आप जितने में बेचना चाहते हैं क्या वो तुरंत बिक जाएगा? नहीं, उसके लिए आपको टाइम लगेगा, एक उसका प्रोसेस होता है बेचने का पूरा, उसको फॉलो करना पड़ेगा। और हर कोई आपका घर नहीं लेना चाहेगा, वो देखेगा इसकी लोकेशन देखेगा, अपनी सुविधा देखेगा, फिर उसके बाद उसको खरीदेगा। ओके, तो ये भी लिक्विड है, लेकिन ये कैसा है? ये अलिक्विड है, क्योंकि इसको हमें बेचने में, पैसे में कन्वर्ट करने में काफ़ी समय लगेगा। ओके, इसको कैश करने में हमें काफ़ी समय लगेगा, इसीलिए इसको ई लिक्विड बोला गया, इसको सेमी लिक्विड बोला गया। अगर हम लिक्विड की बात करें तो पैसों में भी लिक्विडिटी होती है। देखिए जो दस रुपए का नोट होता है, माना जाता है कि इसकी लिक्विडिटी सबसे ज़्यादा होती है। अब आप लोग खुद देख लीजिए, जो नॉर्मल मैक्सिमम लोग हैं अगर उनकी बात करें तो वो दस रुपए का जो दस रुपए का नोट होता है उसका उपयोग दिन में दस बार से भी ज़्यादा बार करते होंगे। लेकिन वो दो हज़ार का जो नोट होता है, क्या उसका उपयोग दिन में दस बार करते हैं? नहीं। इसीलिए जो दस का नोट है वो एक दिन में सबसे ज़्यादा बार लोगों के हाथों में जाता है, इसीलिए इसकी लिक्विडिटी भी बहुत हाई मानी जाती है। ओके, और जैसे जैसे आप दस रुपए से ऊपर जाते जाएंगे, उन रुपए यानी कि जो मुद्रा होती है उसकी लिक्विडिटी कम होती जाती है। इसी तरह जो पाँच सौ का नोट होता है उसकी लिक्विडिटी और कम होगी, जो दो हज़ार का नोट होगा उसकी लिक्विडिटी और कम होगी। तो आप इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं। और इसी तरह जो सोना है, सोना को लिक्विडिटी और सेमी लिक्विडिटी के बीच में माना जाता है, क्योंकि सोना है वो ज़्यादा जल्दी से कन्वर्ट हो जाता है। आप किसी भी दुकान पे ले जा करके तुरंत उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। जिस तरह जो स्टॉक होते हैं, शेयर होते हैं, हर दुकान पर वो कन्वर्ट नहीं होंगे। ओके, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इन्फ्लेशन यानी कि मुद्रास्फीति, इसका इम्पैक्ट क्या होता है। हम देखते हैं कि हमारा जो हमारे समाज पर इसका क्या इम्पैक्ट होता है, हमारे जो इनकम है उस पर क्या प्रभाव पड़ता है। ओके, तो इसका इम्पैक्ट होता है, प्रभाव होता है, वो सबसे ज़्यादा पुअर फैमिली पे पड़ता है। क्यों? क्योंकि पुअर फैमिली के पास सरप्लस होता है, वो सबसे कम होता है। देखिए यहाँ पर सरप्लस का मतलब क्या है, सरप्लस को हिंदी में कहते हैं अधिशेष।
देखिए अधिशेष का इन्फ्लेशन से संबंध है, वो कैसा है, इनडायरेक्ट रूप से है, और अधिशेष होता है यही इन्फ्लेशन को क्या होता है, इन्फ्लेशन के प्रभाव को कम ज़्यादा कर देता है। देखिए मैं आपको एक एग्जांपल के रूप में समझाऊं कि पुअर फैमिली के ऊपर ही सबसे ज़्यादा इन्फ्लेशन का प्रभाव क्यों पड़ता है। मानते हैं एक पुअर फैमिली है, पी एफ शॉर्ट फॉर्म है poor family, P for poor, F for family. Okay, एक पुअर फैमिली है जिसकी इनकम मानते हैं सौ रुपये है। ओके, जिसकी इनकम सौ रुपये है उसको हम रखते हैं पुअर फैमिली के अंदर। ओके, चलिए अब ये सौ रुपये हैं, इस सौ रुपये में से क्या किया उसने, इस सौ रुपये में से उन्होंने क्या किया, अपने भोजन के लिए, भोजन के लिए इन्होंने पचास रुपये खर्च कर दिए। ओके, और इसके अलावा उन्होंने अन्य चीज़ों के लिए, जो अन्य आवश्यकताओं के लिए चालीस रुपये खर्च कर दिए। ओके, और जो इनके पास सिर्फ अब बचे कितने, दस रुपये। अब इनके पास जो दस रुपये बचे इन्होंने ये रख लिए भविष्य में अगर इसकी ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि ये दस रुपये इतना कम है, इसका ये निवेश नहीं कर सकते, इसका ये निवेश नहीं कर सकते क्योंकि निवेश करने के लिए अमाउंट काफ़ी कम है। तो क्या करेंगे, ये इसको अपने पास ही रख लेंगे कि भविष्य में अगर कोई बीमारी आ जाती है, कुछ आ जाता है, इसका हम उपयोग कर सकें। ओके, लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो कोई रिच पर्सन है, रिच फैमिली है, okay, R for rich, F for family. अगर रिच फैमिली की बात करें, मानते हैं इनकी इनकम दस हज़ार रुपये है, तो वो रिच फैमिली है। ओके, अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन्होंने अपने भोजन के लिए, अपने भोजन के लिए मानते हैं इन्होंने पाँच सौ रुपये खर्च कर दिए। ओके, इन्होंने अपने भोजन के लिए पाँच सौ रुपये खर्च कर दिए और अन्य कार्यों के लिए भी इन्होंने मानते हैं कि पाँच सौ रुपये खर्च कर दिए। फिर भी इनके पास अभी कितने रुपए बचे हैं, नौ हज़ार रुपये बचे हैं। इसमें से आप देख सकते हैं कि नौ हज़ार में से एक हज़ार रुपये इन्होंने अन्य कार्यों के लिए रख लिए, इमरजेंसी के लिए। ओके, कि इमरजेंसी में कभी इनका यूज पड़ता है तो हम इतने रुपए रख लेते हैं। ओके, अब इनके पास फिर भी तो कितना बचता है शेष, इनके पास आठ हज़ार रुपये शेष बचता है। इस शेष का क्या करेंगे, ये काफ़ी बड़ा अमाउंट है, ये यहाँ पर रख के क्या करेंगे, ये इसका क्या करेंगे, ये इसका निवेश कर देंगे। ओके, क्या करेंगे, ये निवेश कर देंगे। अब इन्होंने मानते हैं कि निवेश किया, ये, ये क्या कर सकते हैं निवेश, ये सोना खरीद सकते हैं या फिर इसकी भूमि खरीद सकते हैं, या फिर मानते हैं इन्होंने अन्य चीज़ें जैसे कि कुछ भी इन्होंने खरीद लिया। ओके, इन्होंने अन्य चीज़ों में भी ये निवेश कर सकते हैं, जैसे कि स्टॉक खरीद लिए या फिर इन्होंने इस किसी चीज़ की अदर संपत्ति खरीद ली, तो अन्य चीज़ों में भी ये निवेश कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि अब इन्फ्लेशन बढ़ा। ओके, इतनी इनकम थी, अब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कि इन्फ्लेशन बढ़ गया, इन्फ्लेशन बढ़ गया।
इन्फ्लेशन बढ़ने से क्या होगा, पहले जो चीज़ इनकी इनकम तो उतनी ही है, लेकिन अब क्या होगा, अब भोजन के लिए अब इन्हें ज़्यादा रुपए खर्च करने पड़ेंगे क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ता है। यहाँ पर हम लोगों ने देखा नेक्स्ट ईयर इन्फ्लेशन बढ़ा तो क्या होगा कि जो पचास रुपये का इनको जो भोजन मिल रहा था वो अब साठ रुपये का मिलने लगेगा। ओके, साठ रुपये का मिलने लगेगा। और इसी तरह इन्होंने जो अन्य कार्यों के लिए जो पैसे खर्च करते थे वो भी अब बढ़ जाएगा। ओके, तो ये भी थोड़ा सा बढ़ जाएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जो इनके पास सरप्लस बच रहा था, मानते हैं वो यहाँ पर चला गया। अब इनके पास कोई भी अधिशेष भी नहीं बचा, यानी कि कुछ पैसे नहीं बचे, और इन्होंने कोई निवेश भी नहीं किया था, निवेश करने के लिए इनके पास पैसे ही नहीं थे, तो इन्फ्लेशन बढ़ा। अब इनके पास जो दस रुपये पहले बच रहे थे वो अब नहीं बच रहे हैं। ओके, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर भी इन्फ्लेशन बढ़ा, रिच पर्सन के लिए भी तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, केवल गरीब के लिए नहीं बचेगा। ओके, तो क्या हुआ, इनकी इनकम भी इतनी ही थी। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो पाँच सौ रुपये खर्च कर रहे थे इसकी जगह पर अभी छः सौ रुपये खर्च कर रहे हैं। ओके, छः सौ रुपये खर्च कर रहे हैं और साथ में जो पाँच सौ रुपये अन्य कार्यों के लिए कर रहे थे इसकी जगह पर अब ये लोग ये कितना कर रहे हैं, छः सौ रुपये खर्च कर रहे हैं। लेकिन इनके पास फिर से भी तो क्या होगा, सरप्लस तो बचेगा, अधिशेष बचेगा। इस बात को भूल जाइए, अभी अधिशेष को भूल जाइए। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन्हें भी कितने रुपए का नुकसान हुआ, दो सौ रुपये का नुकसान हुआ। किसके कारण, इन्फ्लेशन के कारण इनके लिए क्या हुआ, दो सौ रुपये का नुकसान हुआ। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो गुड्स एवं सर्विसेज थी इसके प्राइस बढ़ गए थे, लेकिन इन्होंने जो लास्ट ईयर इन्हों, इनके पास जो आठ हज़ार रुपये बचे थे उसका इन्होंने क्या कर दिया था, निवेश कर दिया था। निवेश इन्होंने किया था तो इन्होंने भी तो कोई चीज़ खरीदी थी, मानते हैं ये क्या है, ये भी एक गुड्स है, यानी कि क्या है, एक वस्तु है, तो इसका भी तो प्राइस बढ़ा होगा इन्फ्लेशन के कारण। जब इन्फ्लेशन से सभी चीज़ों के प्राइस बढ़े हैं तो इस सोने के भी प्राइस बढ़े होंगे। अगर इन्होंने भूमि खरीदी होगी तो भूमि के भी प्राइस बढ़े होंगे, या फिर इन्होंने अन्य चीज़ कोई भी खरीदी होगी तो उसके भी प्राइस बढ़ेंगे। अब मानते हैं कि इन्हों इन्हें दो सौ रुपये का यहाँ पर नुकसान हुआ तो यहाँ पर इनकी इसकी भरपाई हो गई ना, दो सौ रुपये की आराम से भरपाई हो जाएगी, क्योंकि इन्होंने जो चीज़ खरीदी थी इसका भी प्राइस बढ़ गया, तो इनको कोई भी नुकसान नहीं हुआ। जो रिच पर्सन है उनका इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट था वो नगण्य हो गया, यहाँ पर क्या हो गया, शून्य हो गया, उसका प्रभाव क्या हो गया, शून्य हो गया। बल्कि इन्हें प्रॉफिट भी हो जाएगा, अगर जिसका जितना अधिक अधिशेष बचेगा उसका क्या होगा, और ज़्यादा लाभ होने लगेगा। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पुअर फैमिली थी उसके पास जो दस रुपये बच रहे थे वो भी अब नहीं बच रहे हैं। अब इन्हें कभी अन्य चीज़ों के लिए अगर ज़रूरत पड़ जाती है तो इन्हें क्या लेना पड़ जाएगा, किसी से उधार लेना पड़ जाएगा, या फिर हम इस इंग्लिश में कह सकते हैं इन्हें लोन लेना पड़ जाएगा। ओके, तो ये क्या हो गया, एक तो इनके पास कुछ पैसे भी नहीं बच रहे और ऊपर से लोन भी होता जा रहा है। ओके, लेकिन दूसरी तरफ आप यहाँ पर देखेंगे रिच, रिच पर्सन है, इनको दो सौ रुपये की हानि तो हुई, लेकिन क्या हुआ, उसकी भरपाई यहाँ से कर ली क्योंकि इन्होंने जो अधिशेष था उस पर। इसीलिए कहते हैं जो जिसके पास जितना कम सरप्लस होगा उसका इन्फ्लेशन का प्रभाव उस पर उतना अधिक पड़ेगा। इसीलिए हम कहते हैं पुअर फैमिली के पास जो सरप्लस होता है वो सबसे कम होता है, इसलिए उनके ऊपर इन्फ्लेशन का प्रभाव सबसे अधिक पड़ता है। इसी के साथ में आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। इसी के साथ में आप देख सकते हैं कि जो ऋण देने वाले को हानि होती है और ऋण लेने वाले को लाभ होता है। क्या कहते हैं, जो ऋण लेता कौन है, ऋण लेता कौन है, हम लोग लेते हैं या फिर जो औद्योगिक इकाइयाँ होती हैं वो लोग लेती हैं। ओके, और ऋण देता कौन है, बैंक देते हैं या जो साहूकार लोग होते हैं वो देते हैं, लेकिन अब तो मैक्सिमम बैंक ही देते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम बैंक का ही उदाहरण लेंगे। अब देखिए आप लोग सोच रहे होंगे कि ऋण लेने वाले को कैसे लाभ हो सकता है, ऋण लेने वाले को कैसे लाभ हो सकता है और ऋण देने वाले को कैसे हानि हो सकती है। तो इसके लिए आपको एक एग्जाम्पल के रूप में समझना पड़ेगा। मानते हैं कोई व्यक्ति है पप्पू, ओके, एक पप्पू एक व्यक्ति है, इसके लिए धन की आवश्यकता है। क्या है, धन की आवश्यकता है। जब इसके पास धन की आवश्यकता है तो इसने क्या लिया, इसको धन की आवश्यकता थी तो ये कहाँ गया, बैंक के पास गया और बैंक से बोला कि हमें पैसों की ज़रूरत है। तो क्या हुआ, बैंक ने कहा चलिए हम आपको क्या देंगे, मुद्रा दे देंगे, यानी कि जो जितनी धन की आपको आवश्यकता है उसका हम ऋण दे देंगे। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बैंक है, बैंक ने इस पप्पू को क्या दिया, लोन दिया, ऋण दिया सौ रुपये, लोन दिया सौ रुपये। अब बैंक भी तो कहेगी, बैंक इसको लोन क्यों दी, क्योंकि बैंक के लिए चाहिए था रिटर्न में लाभ, लाभ चाहिए था। तो लाभ के लिए क्या कहेगी, हम आपको ये सौ रुपये दे तो रहे हैं, लेकिन आपको इस सौ रुपये पर दस रुपये, दस परसेंट आपको वार्षिक ब्याज देना पड़ेगा। दस परसेंट क्या है, इंटरेस्ट देना पड़ेगा। यानी कि अगर मानते हैं पप्पू ने दो हज़ार उन्नीस में ये सौ रुपये लिए, तो जब वो दो हज़ार बीस में लौटा लेगा तो कितने रुपए लौटा लेगा, इस सौ रुपये में इसका दस परसेंट कितना हुआ, दस रुपये, तो इस दस रुपये को सौ रुपये में जोड़ के टोटल एक सौ दस रुपये लौटा लेगा, जिससे क्या होगा, बैंक का दस रुपये का लाभ होगा। ये बैंक का क्या हो जाएगा, लाभ होगा। बैंक ने सोचा कि हम इस पप्पू को दस, सौ, सौ रुपये देते हैं दस परसेंट के ब्याज पे, और इससे हमें क्या हो जाएगा, लाभ हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर आपको मैं एग्जांपल दिखाता हूँ कि इस पप्पू को मिले सौ रुपये। ओके, इस सौ रुपये से इसने एक के जी टमाटर खरीद लिया। यहाँ पर यहाँ पर क्या खरीद लिया, एक के जी टमाटर खरीद लिया। यानी कि आप यहाँ पर कह सकते हैं कि एक किलो टमाटर का प्राइस कितना है, सौ रुपये है। ओके, एक किलो टमाटर बराबर सौ रुपये या सौ रुपये बराबर एक, एक किलो टमाटर। लेकिन क्या हुआ, जब पप्पू ने नेक्स्ट ईयर अब यहाँ पर ये पैसे लौटा ले तो कितने लौटा ले, एक सौ दस रुपये। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, इन्फ्लेशन बढ़ गया, इन्फ्लेशन बढ़ गया बीस परसेंट की दर से। इन्फ्लेशन का रेट हो गया हाई हो गया, बीस परसेंट की दर से इन्फ्लेशन बढ़ गया। अब क्या हुआ, बैंक को कितने मिले, बैंक को मिले एक सौ दस रुपये। ओके, अब बैंक ने कहा चलो हम भी जा करके क्या खरीदते हैं, टमाटर खरीदते हैं। बैंक ने कहा हम भी जा करके टमाटर खरीदते हैं और ये गए मार्केट। अब बैंक ने कहा हमें एक के जी टमाटर दे दीजिए। ओके, तो अब दुकानदार ने कहा कितने रुपए हुए, तो वो दुकानदार ने कहा एक सौ बीस रुपये हुए, एक सौ बीस रुपये हुए। लेकिन यहाँ पर बैंक के लिए कितना मिला था, एक सौ दस ही तो मिला। तो बैंक को क्या करना पड़ा, यहाँ पर एक सौ दस रुपये के साथ में दस रुपये अपने पास से मिलाने पड़े। ओके, एक सौ दस रुपये तो यहाँ पर रिटर्न मिले थे। और बैंक ने पैसे क्यों दिए थे, बैंक ने पैसे दिए थे लाभ कमाने के लिए। लेकिन देखिए पहले क्या हो रहा था, इसमें एक केजी टमाटर खरीदने में कितने सौ रुपये जा रहे थे, लेकिन अब कितने जा रहे हैं, एक सौ बीस रुपये। तो यहाँ पर दस रुपये का ये नुकसान हो गया। बैंक को ये कहाँ से देने पड़े, अपनी जेब से देने पड़े, अपनी पॉकेट से देने पड़े। ओके, बल्कि ये पॉकेट से देने पड़े तो यही क्या है, उसकी हानि ही है। लेकिन उसने किस लिए दिया था, लाभ कमाने के लिए दिया था। लाभ क्यों नहीं हुआ, क्योंकि इन्फ्लेशन है वो बीस परसेंट की दर से बढ़ गया, बल्कि इसने जो लोन दिया था बैंक ने वो दस परसेंट की दर से दिया था, यानी कि यहाँ पर इन्फ्लेशन का रेट है वो हाई हो गया, इसी कारण उसको हानि हो गई। तो अब यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अब बैंक के लिए यहाँ पर हानि हो गई क्योंकि उसने दिया था लाभ कमाने के लिए। तो इसीलिए क्या होता है, ऋण किसने दिया था, बैंक ने। बैंक ने दिया लाभ कमाने के लिए, लेकिन क्या हुआ कि इन्फ्लेशन का रेट बढ़ जाने के कारण, इन्फ्लेशन का रेट हाई होने के कारण इस बैंक को क्या हो गई, लाभ की जगह पर हानि हो गई, और ऋण लेने वाले को क्या हो गया, लाभ हो गया। इसीलिए कहते हैं कि अगर इन्फ्लेशन का रेट बढ़ जाता है तो इससे क्या होता है कि ऋण लेने वाले को लाभ हो जाता है, ऋण देने वाले को हानि हो जाती है। तो इसी को, इसी की भरपाई करने के लिए अब बैंक की हानि हुई है तो वो अपनी जेब से तो देगी नहीं, तो वो क्या करती है, वो और लोगों के लिए जब ऋण देती है तो उसकी जो इंटरेस्ट, इंटरेस्ट रेट होता है, जो इंटरेस्ट रेट होता है उसको बढ़ा देती है। जब इंटरेस्ट रेट बढ़ा देगी तो क्या होगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से क्या होता है कि आगे जो लोग लोन लेना चाहते हैं, ऋण लेना चाहते हैं, उन्हें ऋण लेना मुश्किल हो जाता है। ओके, जब मुश्किल हो जाएगा तो लोग ऋण कम लेंगे। जब लोग ऋण कम लेंगे तो उनके पास जो पैसे होंगे वो कम आएंगे। जब पैसे कम आएंगे तो क्या होगा, पैसे कम होने की वजह से लोग होंगे, लोग होंगे जब उनके पास पैसे कम होंगे तो मार्केट में वो जा कर के मांग नहीं करेंगे। मांग नहीं करेंगे तो मार्केट में जो मांग होगी वो कम हो जाएगी। जब मांग कम हो जाएगी तो इससे क्या होगा, अन्य नकारात्मक प्रभाव पड़ेंगे। जैसे कि मांग कम होने से जो मांग कम होगी तो कारखाने प्रोडक्शन क्यों करेंगे, प्रोडक्शन क्यों करेंगे, प्रोडक्शन करना बंद करेंगे। प्रोडक्शन करना बंद करेंगे तो क्या होगा, इससे कारखाने होंगे उनको तो हानि होगी ना, तो वो एक्स्ट्रा कर्मचारी रख के क्या करेंगे, तो वो कर्मचारियों को बाहर निकालना स्टार्ट करेंगे। तो इससे क्या होगा, और ज़्यादा समस्या आएंगी। इससे क्या होगा, बेरोजगारी बढ़ेगी। अब जब बेरोजगारी बढ़ेगी तो ये बेरोजगार बाहर आएंगे, तो इससे क्या होगा, बेरोजगार जब बाहर आएंगे तो इनके पास आय नहीं होगी, आय नहीं होगी तो नेशनल इनकम होगी, इस पर भी प्रभाव पड़ेगा, अन्य चीज़ों पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। इससे जो आर्थिक समृद्धि है, आर्थिक समृद्धि है उस पर भी प्रभाव पड़ेगा। तो आपने देखा जब इन्फ्लेशन है वो बढ़ना तो ठीक है, लेकिन जब हाई रेट से बढ़ता है तभी क्या है, अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा संकेत नहीं है। ओके, अब देखिए हम लोग देखते हैं कि जमा राशि पर भी इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। जिस तरह से अभी हम लोगों ने यहाँ पर ये एग्जाम्पल देखा था, सेम कंडीशन यहाँ पर भी होगी। अगर ब्याज की दर होती है उससे मुद्रास्फीति की दर बढ़ जाती है, तब क्या होता है, जो जमाकर्ता को हानि होती है। देखिए बैंक के पास कौन रुपये जमा करता है, हम लोग करते हैं। ओके, तो हम लोगों के लिए अगर ब्याज कम मिलेगा तो हम क्या करेंगे, इस रुपए को निकाल के इसका उपयोग करना स्टार्ट कर देंगे, निवेश करना स्टार्ट कर देंगे। तो क्या होगा, हम लोग बैंक के पास रुपए नहीं रखेंगे तो बैंक के पास जो लिक्विडिटी होगी, तरलता होगी, वो कम हो जाएगी। जब तरलता कम हो जाएगी बैंक के पास तो वो ऋण देना बंद कर देंगे। ओके, चलिए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। अब देखिए मुद-, जो मुद्रास्फीति है इसका वर्गीकरण है, इसको हम लोग कल देखेंगे। इस video को मैं यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ। अगर आप लोगों के कोई भी डाउट है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप लोगों के लिए video पसंद आई तो आप लोग लाइक करें और इसको शेयर करें।